हेलो दोस्तों, Let's Crack it की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है और Vigyan Pragati magazine July 2022 की आप लोगों के सामने है। मार्केट में ये मैगजीन नहीं मिलेगी, ओके, कहीं पर भी ढूंढ लीजिएगा कि मार्केट में मैगजीन आपको नहीं मिलेगी। इसीलिए जो इसकी पीडीएफ है वो उपलब्ध कराई जाती है, बेसिकली पीपीटी पीडीएफ और एनोटेड पीपीटी पीडीएफ, जैसे कि ये जिस पर ये पढ़ाया जा रहा है वो, वो तो आपको Let's Crack it IAS पर मिल जाएगी फ्री ऑफ कोर्स। बाकी आपको जो ओरिजिनल पीडीएफ है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा रिलीज़ होती है बेसिकली, वो आपको परचेज़ करनी पड़ेगी। वो टेन रुपीज़ की मैगजीन होती है, ओके, और वो कैसे मिलती है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये वाला टेलीग्राम चैनल, इसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। मेन आर्टिकल्स की तरफ चलते हैं और यहाँ पर बेसिकली थोड़ी सी बात तो मानसून की हुई है, बाकी कुछ और आर्टिकल भी दिए गए हैं इधर उधर के, ओके, तो उनको भी यहाँ पर देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें कवर की गई हैं। सबसे पहला आर्टिकल तो मानसून के बारे में ही है। मानसून के बारे में आप लोग काफ़ी कुछ जानते हैं, लेकिन फिर भी अब यहाँ पर दिया गया है तो हमको पढ़ना पड़ेगा, ओके। तो मानसून को अगर हम देखें तो अरबी भाषा में मौसम कहा जाता है, ओके, तो ये चीज़ मिल जाएगी। मौसम का मतलब होता है कि पानी की भाप से भरी हवाएं, ओके। इंग्लिश में इनको ट्रेड विंड कहा जाता है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ट्रेड विंड जो है वो इस तरीके से यहाँ पर होती हैं। ट्रेड विंड जो है वो आपकी मानसून को लाने का काम करती हैं, ले जाने का काम करती हैं। मानसून आ रहा है, मानसून जा रहा है, वो सब ट्रेड विंड के ऊपर ही यहाँ पर होता है। ट्रेड का मतलब होता है व्यापार, और व्यापार के दौरान जब यहाँ पर आपकी विंड के ज़रिए व्यापार किया जाता था तो ये जो हवाएँ हैं इनको नाम दिया गया ट्रेड विंड, ओके। तो गर्मियों के मौसम में दक्षिण से पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से सर्दियों में उत्तर पूरब से ऐसी तेज हवाएं जो चलती हैं उनको ट्रेड विंड यहाँ पर कहा जाता है। लगभग 2000 वर्ष पहले इस बात का यहाँ पर पता चला और जब जहाज़ जो है वो व्यापार करने के लिए जाया करते थे तब इन हवाओं के सहारे वो अपनी जो रूट है उसको यहाँ पर देखा करते थे, तय करते थे। लाइक कालीकट पर पहुँचना है तो किस मौसम में पहुँचे कि हवाएँ उस तरफ को चल रही हैं, ओके। तो इस तरीके से ट्रेड विंड का सहारा लेकर के मूवमेंट जो है वो यहाँ पर की जाती थी। लेकिन अब ये चीज़ें और आगे बढ़ चुकी हैं और इससे हमारा मानसून पूरी तरीके से प्रभावित भी यहाँ पर होता है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो पश्चिम में आपका बंगाल की खाड़ी से भी दे उधर पश्चिम में बंगाल की खाड़ी से भी देश के मुख्य भूभाग की ओर बारिश की बूंदों से भरी हवाएं बहने लगती हैं। तो एक तो आपको पता है कि मानसून आएगा एक जून को आता है, फिर मानसून जो है वो वापस भी जाता है, रिट्रीटिंग मानसून जिसको कहते हैं, ओके। तो इस तरीके से ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। केरल है, बंगाल की खाड़ी से आगे बढ़ने वाली इन ठंडी हवाओं को भी दक्षिणी पश्चिमी मानसून ही कहा जाता है। तो ये तो क्लियर है, काफ़ी सारी चीज़ें आपको कॉमन मिल जाएंगी कि इधर से मानसून यहाँ पर आता है। तो ये साइड जो है वो आपकी साउथ और वेस्ट की यहाँ पर पड़ जाती है, और जब रिट्रीटिंग होता है तो वो नॉर्थ ईस्ट की साइड से यहाँ पर वापस आता है, ओके। तो ये चीज़ें मिल जाएंगी।
इसी के साथ साथ अगर आप यहाँ पर देखें कि जितनी ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है उतनी ही अधिक वायु हवा वायुमंडल में ऊपर की ओर उठती है और समुद्र से उतना ही अधिक ठंडी हवाएं हमारे देश में आकर बरसने लगती हैं। देखो यार, ये तो मानसून की छोटी छोटी बातें हैं, ये तो सब आपको पता है, आपने ज्योग्राफी सेक्शन के अंदर पढ़ी हैं। अभी यहाँ से पढ़ के आपको कोई नया पॉइंट नहीं पता लगने वाला, बस ये एक तरीके से आप समझो कि हिंदी भाषा में आपको रिवीजन यहाँ पर हो जाएगा, या हिंदी भाषा में कोई भारी टर्म यहाँ पर निकल करके आती है जिसको आप अपने ऐसे वगैरह में यूज़ कर सकते हो। हमारे देश में दक्षिण पश्चिमी मानसून आता है, एक जून को यहाँ पर पड़ना शुरू होता है और उसकी दो शाखाएँ मानी जाती हैं, एक अरब सागर में जाती है और दूसरी बंगाल की खाड़ी से जाती है। जो अरब सागर से जाने वाली हैं वो आपकी मुंबई और ये देखोगे कि आप गुजरात से होते हुए विंध्या, सतपुड़ा इनके बीच में जाती हैं, ओके। और दूसरी तरफ जो है वो आपकी बंगाल की खाड़ी वाली जो हैं वो आपकी नॉर्थ ईस्ट से होते हुए मुड़ती हैं, अराकान योमा से होते हुए, और फिर अंदर की तरफ आती हैं और जो आपके गंगेटिक प्लेन है वहाँ पर वर्षा करती हैं। तो ये चीज़ें काफ़ी क्लियर यहाँ पर हो जाती हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो आमतौर पर बंगाल की खाड़ी में 25 मई के आसपास मानसून शुरू हो जाता है, लेकिन दक्षिण पश्चिमी मानसून को हम देखते हैं कि 1 जून के आसपास केरल तक पहुंचता है। उससे पहले अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह में ये बारिश यहाँ पर करता है, फिर आपका मुंबई पहुँचता है और उड़ीसा को भिगोता हुआ गंगा यमुना के जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर बारिश यहाँ पर होती है, ओके। इस तरह अच्छा मानसून आने पर जुलाई महीने के पहले सप्ताह तक हमारा जो पूरा देश है उसमें बारिश होने लगती है और बारिश होती है तो इससे आप देखोगे कि मानसून आएगा, वाटर की अवेलेबिलिटी होगी, रेनफॉल गिरेगी, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ेगा, अर्थव्यवस्था जो है वो हमारी पूरी तरीके से मानसून पर टिकी हुई है, भरपूर पैदावार यहाँ पर होती है। देश में बढ़िया मानसून का मतलब होता है खुशी और अमन, पानी के भंडार बढ़ जाते हैं, पानी नदियों में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि हमारी जो वाटर सिक्योरिटी है वो भी यहाँ पर हासिल होती है, ओके। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके बाद अगस्त के अंत तक या सितंबर के मध्य तक वर्षा लाने वाले बादल वापस लौटने लगते हैं, रिट्रीटिंग मानसून यहाँ पर शुरू हो जाता है और उत्तर पूरब से, जैसे कि मैंने बताया कि इस तरीके से, ओके, उत्तर पूरब से हिंद महासागर की ओर हवाएं बहने लगती हैं और धीरे धीरे जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के इलाके हैं जहाँ ऑन सेट के समय पर वर्षा नहीं हुई, जब एक जून का मौसम था उस समय ये रेन शेडो एरिया होता है, वहाँ पर वर्षा नहीं होती, लेकिन जब रिट्रीटिंग मानसून होता है तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के जो तटीय इलाके हैं वहाँ पर जमकर वर्षा यहाँ पर होती है और लगभग 100 से 120 दिन तक मानसून जो है वो हमारे देश के अंदर यहाँ पर रहता है, भारी जो खुशियाँ हैं वो यहाँ पर लेकर के आता है। इसके साथ साथ एक मानसून पक्षी भी यहाँ पर है जिसका नाम है चातक, और जब मानसून आने वाला होता है तो इसके जो व्यवहार है उसमें लगातार परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, इसकी आवाज़ें चेंज हो जाती हैं और बेसिकली एक खुशी जो है उसको यहाँ पर दिखाता है। और अलग-अलग जो पक्षी वैज्ञानिक हैं उन्होंने भी इसको बताया है कि अगर चातक पक्षी जो है वो भरतपुर इलाके में पहुंच गए हैं भुवनेश्वर में, तो समझ लो कि बारिश के दिन अब दूर नहीं है, बारिश पड़ने वाली है। तो इस तरीके से इसको मानसून पाखी, मानसून पक्षी कहा जाता है। आपको जस्ट इतना याद रखना है कि there is something called Chatak और इसको जो है वो मानसून पक्षी के रूप में जाना जाता है, ओके। मानसून के सिलसिले में आपने El Nino, La Nina, El Nino southern oscillation, ये सब नाम आपने यहाँ पर सुने होंगे, ओके।
अल नीनो सदर्न ओसिलेशन कहते हैं। अल नीनो सदर्न ओसिलेशन के दो फेज होते हैं, एक होता है आपका अल नीनो और एक होता है आपका ला नीना। ओके, ये दोनों जो हैं वो बेसिकली वार्म फेज और कोल्ड फेज के रूप में जाने जाते हैं। और अल नीनो जो है वो हमारे देश के मानसून को इम्पैक्ट तो करता ही करता है। ओके, अल नीनो बेसिकली होता क्या है, तो मौसम विज्ञानी ये कहते हैं कि जब पेरू देश, पेरू देश कहाँ पर है, तो पेरू पड़ता है आपका साउथ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट पर। ओके, वहाँ पर जब समुद्र का पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है तो वहाँ के निवासी इसको अल नीनो का नाम यहाँ पर देते हैं। अब ये गर्म कैसे होता है, तो वो तो भाई आपके कोर ज्योग्राफी के सिलेबस का पार्ट है, उसके लिए मुझे कम से कम पचास साठ मिनट चाहिएंगे समझाने के लिए। ओके, उतना टाइम है नहीं। अल नीनो कॉमन चीज़ है, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो यह तो टर्म आपकी जुबान पर होनी चाहिए। तो पानी की गर्म धाराएं बहने लगती हैं, जिसके कारण पेरू के कोस्ट पर समुद्र का जो पानी है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। अल नीनो का मतलब होता है बेबी क्राइस्ट, और बेबी क्राइस्ट नाम इसको इसलिए दिया गया है क्योंकि समुद्र की जो पानी गर्म होने की घटना है क्रिसमस के आसपास होती है, और क्रिसमस के आसपास होने के कारण इसको बेबी क्राइस्ट नाम यहाँ पर दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी दूर पेरू के समुद्र का जो पानी गर्म हुआ है उससे हमारे देश का क्या मतलब। हमारे देश का मतलब है जब वहाँ समुद्र का पानी गर्माता है, यानी कि अल नीनो होता है वहाँ साउथ अमेरिका के पेरू के कोस्ट पर, तो उस देश, तो हमारे देश में उस वर्ष मानसून बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। ठीक है, ये बात को ध्यान रखना, उतनी तेज़ बारिश नहीं होती जितनी तेज़ होनी चाहिए, या मानसून जितना अच्छा होना चाहिए उतना अच्छा नहीं होता। तो याद रखना कि अल नीनो सदर्न ओसिलेशन का जो अल नीनो फेज़ है उसके कारण हमारे देश में मानसून कमज़ोर रह जाता है। अक्सर ऐसा दो से चार साल में लगभग इस तरीके का तगड़ा अल नीनो देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण हमारे देश में बारिश जो है वो कम होती है। और ये करीब बारह से अट्ठारह महीने तक रहता है, एक से डेढ़ साल तक रह सकता है, कभी-कभी जल्दी खत्म हो जाता है, वो सब वहाँ की सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। और अब इंडिया में जैसी कंडीशन होंगी तो आप समझ लो कि पेरू जो कि एक कंट्री है वहाँ पर उसकी अपोजिट कंडीशन होंगी। अगर यहाँ पर कम वर्षा हो रही है इंडिया में तो पेरू में ज़्यादा वर्षा होगी। ये देख सकते हो इंडिया की, सॉरी, ये आप देखो कि सामान्य अवस्था में क्या होता है और अल नीनो की अवस्था में क्या होता है, ये दोनों सिचुएशंस दी गई हैं। अब ये हिंदी में इमेजेस यहाँ पर दी गई, ओके, आप जनरली सर्च करोगे तो आपको इतनी आसानी से मिलेंगी नहीं, और इसीलिए ये इमेजेस जो हैं वो आप लोगों के काम की हो जाती हैं। जो हिंदी भाषा में लिखेंगे छात्र, ओके, उन सभी के लिए ये इमेज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। जनरली सिचुएशन प्रशांत महासागर में होती है। प्रशांत महासागर में ट्रेड विंड और इन सब के कारण वाटर जो है उसका एक्यूमुलेशन ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट पर हो जाता है। लेकिन प्रशांत महासागर में ही जब अल नीनो का फेस चल रहा होता है तो ये वार्म वाटर आपका इधर की साइड शिफ्ट हो जाता है, यानी कि पेरू के कोस्ट की तरफ शिफ्ट हो जाता है, और यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से ओशियन का जो सरफेस है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, पानी यहाँ पर गर्म हो जाता है, और हमारा देश जो कि यहाँ पर मौजूद है वहाँ पर आपकी जो आ, कह सकते हो कि ये अल नीनो लाइक कंडीशन है ना, तो वहाँ पर हमारा जो मानसून है वो कमज़ोर हो जाता है। ओके, तो ये कंडीशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो ये है। इसके अलावा कभी-कभी इसका उल्टा भी होता है जिसको ला नीना की कंडीशन कहते हैं। अभी हम इनको और डिटेल में देखेंगे, एक अलग से आर्टिकल और दिया गया है उसको भी देखेंगे।
ला नीना की कंडीशन यहाँ पर होती है, जब पेरू के कोस्ट पर ठंडे पानी की धारा बहने लगती है तो हमारे देश में तगड़ा मानसून यहाँ पर देखने के लिए मिलता है और बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर होती है। तो ये सब अजीबो-गरीब चीज़ें हैं, कई सारे महासागर, कई सारी साइकिल्स, एटमॉस्फेरिक विंड हैं, ओके, सरफेस विंड्स हैं, ओशियन करंट्स हैं, ये सब मिलकर के इस का जो बेसिकली करिश्मा है ये कुदरत का, इसको उभार करके लाती हैं, जिसकी वजह से मानसून इम्पैक्ट होता है। इसके अलावा मानसून जब इंडिया के अंदर आता है तो काफ़ी सारी बीमारियां भी लेकर के आता है। गर्मी से तो राहत मिलती है, इसके साथ साथ संक्रमण का दौर भी शुरू हो जाता है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर मानसून के आने के साथ संक्रमण क्यों आएगा। देखो, मानसून में भारी बारिश यहाँ पर होती है। भारी बारिश होने का मतलब ये है कि अपने साथ हानिकारक सूक्ष्म जीवों के पनपने के लिए अनुकूल वातावरण जो है वो मानसून का जो मौसम है वो यहाँ पर उपलब्ध कराता है और इसे फ्लू का मौसम भी कहा जाता है। पानी पड़ेगा, पानी पड़ेगा, नमी पड़ेगी और नमी जो है वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है किसी भी वायरस और बैक्टीरिया के पनपने के लिए। ओके, तो उसके कारण जो है वो भारी मात्रा में आपको मिलेगा कि संक्रमण का दौर जो है वो शरीर में शुरू हो जाता है, बैक्टीरिया वायरस की संख्या बढ़ने लगती है, फ्लू की कंडीशंस बढ़ने लगती हैं और इसीलिए ज़रूरी होता है कि अपने घर को लगभग जून जुलाई के महीने में काफ़ी ज़्यादा साफ जो है वो यहाँ पर रखना चाहिए, ताकि ये जो वायरस बैक्टीरिया हैं ये आपके शरीर में, आपके घर में पनपने ना पाएँ। ओके, कई सारी बीमारियां आती हैं मच्छरों के कारण, जल के कारण, वायु, कवक, संदूषित आहार, इन सब के कारण, जैसे सर्दी जुकाम, खाद्य संक्रमण है, जल संक्रमण है, हैजा जैसी बीमारियां आ जाती हैं। ओके, तो ये सब बीमारियों को हम यहाँ पर बेसिकली देखने की कोशिश करेंगे कि किस किस तरीके की होती हैं। जैसे मच्छर से होने वाली कई सारी बीमारियाँ मानसून के साथ में यहाँ पर आती हैं और मानसून के मौसम में मच्छरों के प्रजनन के लिए एक अनुकूल वातावरण यहाँ पर उपलब्ध होता है, जिससे कि मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया का प्रकोप जो है वो यहाँ पर बढ़ जाता है। ओके, विश्व में डेंगू के चौंतीस परसेंट और मलेरिया के तीन परसेंट मामले जो हैं वो भारत से ही निकल करके आते हैं। मलेरिया की जो कहानी है वो इस पर्टिकुलर पैसेज के अंदर में यहाँ पर दी गई है। मलेरिया जो है वो एक जानलेवा रोग है और प्लाज्मोडियम फॉल्सीपेरम और प्लाज्मोडियम वाइवैक्स नामक जो मच्छर होते हैं, बेसिकली पैरासाइट होते हैं, और मादा एनाफिलीज के काटने से जो है वो ये आपका फैलता है। ओके, और इसका बचाव इलाज किया जा सकता है, फिर भी विश्व में लगभग चार लाख मौतें जो है वो मलेरिया से दो हज़ार उन्नीस में हुई। पाँच वर्ष की कम की आयु के जो बच्चे हैं उनमें अगर मलेरिया हो जाए तो खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसका संचरण जलवायु से संबंधित स्थितियों पर निर्भर करता है। उपस्थित वर्षा के दौरान और उसके तुरंत बाद अपने चरम पर होती है मलेरिया की जो कंडीशंस हैं। मलेरिया के लक्षण आपको मिल जाएंगे कि दस से पंद्रह दिन में उभर करके आने शुरू हो जाते हैं, लाइक तेज़ बुखार, सिर में दर्द और ये सब, उल्टी, ये सब। ओके, और ये याद रखने की जरूरत नहीं फॉर एस्पिरेंट, ओके, बट आपको थोड़ा सा जो है वो मलेरिया के बारे में पता होना चाहिए। पैरासाइटिक चीज़ें हैं, ओके, मलेरिया के अगेंस्ट जो वैक्सीन्स हैं वो भी यहाँ पर बनाई जा रही हैं। डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में मलेरिया से लड़ने के लिए, पैरासाइट से लड़ने के लिए इससे एक वैक्सीन मैस्क्यूरिक्स के नाम से यहाँ पर रिलीज़ की थी, वेरी फेमस वैक्सीन जो कि न्यूज़ के अंदर में यहाँ पर रही। तो साइंस एंड टेक में पढ़ाया द हिंदू के, तो इसको याद रखना। इसके अलावा डेंगू यहाँ पर आ जाता है जो कि एडीज़ इजिप्टाई नामक मच्छर के पानी में प्रजनन करते हैं वो, और उसके आसपास जो घर होते हैं उनमें सब ये डेंगू की कंडीशंस यहाँ पर फैला देते हैं। और जैसे जैसे शहरी शहरीकरण बढ़ता चला जाता है, मच्छर जो है, पानी जमा होगा, पानी में मच्छर यहाँ पर होंगे, उसके कारण जो है आप देखोगे कि डेंगू उसकी कंडीशंस यहाँ पर बढ़ जाती हैं। ये कॉमन चीज़ें हैं, इतना आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आगे चिकनगुनिया भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। चिकनगुनिया भी पिछले एक दो साल में काफ़ी भारी मात्रा में फैला और एडीज़ एल्बोपिक्टस नामक मच्छर के काटने से पैदा होता है। याद रखना, ये तो आपने कॉमन पढ़े होंगे, मलेरिया, डेंगू, लेकिन चिकनगुनिया में कौन सा मच्छर जो है वो रेस्पॉन्सिबल है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जानलेवा तो नहीं है, एक वायरल रोग है, लेकिन कष्टदायक काफ़ी होता है, इसमें दर्द बहुत ज़्यादा होता है। और इसका जो पहला मामला है वो कैरेबियन द्वीप में 2013 में सामने आया था। इसके बाद पूरे अफ्रीका, एशिया और यूरोप में इसके मामले यहाँ पर देखे गए। चिकनगुनिया के लक्षण देख सकते हैं, जोड़ों में भारी दर्द होता है, मैंने खुद महसूस किया है, ओके, मुझे भी हुआ था। और इसके अलावा ये लाल चकत्ते पड़ते हैं, सिर में तेज़ दर्द होता है, मांसपेशियों में खिंचाव और चक्कर आने जैसी कंडीशंस होती हैं। तो अगर आपको भी इस तरह की कंडीशन होती है तो समझ लीजिए कि चिकनगुनिया भारी मात्रा में है। सबसे बड़ा लक्षण ये है कि आपके जोड़ में बहुत ज़्यादा दर्द यहाँ पर होगा। इसके अलावा मच्छरों के अलावा पानी से भी काफ़ी सारे रोग यहाँ पर हो जाते हैं और लगभग चौंतीस लाख से अधिक लोग जो हैं वो पानी से होने वाले रोगों से पीड़ित नजर आते हैं। पानी से होने वाले रोगों में टाइफाइड आ जाता है, कॉलेरा यानी हैजा, लेप्टोस्पायरोसिस आ जाता है, जॉन्डिस यानी पीलिया, पेट संबंधी संक्रमण, हेपेटाइटिस जैसी बीमारियां आ जाती हैं। तो एक दो के बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे टाइफाइड यहाँ पर है तो अगर गंदगी जहाँ पर है वहाँ पर आपका स्ट्रेप्टोकोकस टाइफी नामक बैक्टीरिया जो है वो जल जनित रोग यहाँ पर पैदा करते हैं। बासी आहार खा रहे हैं, खुले में आपने सामान रखा हुआ है, ओके, तो उस पर जो है वो आपका संक्रमण फैलने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। इसके अलावा हैज़ा यहाँ पर होता है और हैज़ा जो है वो कोलेरा इसको कहते हैं और ये भी गंदे माहौल में या संदूषित भोजन आपने यहाँ पर किया है तो उससे आपकी आंतों को संक्रमित करने के लिए विब्रियो कोलेरी नामक बैक्टीरिया जिम्मेदार यहाँ पर होता है। गंदे पानी का सेवन किया हो या संदूषित आहार का सेवन किया हो तब ये रोग यहाँ पर हो जाता है। ओके, मंद और लक्षण रहित होता है परंतु कभी-कभी जानलेवा भी साबित हो जाता है, तो इसके लिए आपको डॉक्टर से मिलना पड़ेगा। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान रखना। इसके लिए आप ओ आर एस वगैरह है उसका घोल यहाँ पर पीते हैं। ओके, इसके अलावा लेप्टोस्पायरोसिस नाम की बीमारी यहाँ पर होती है और जब तेज़ बरसात होती है, बार-बार बरसात होती है तो पानी या कीचड़ के संपर्क में आने पर ये बीमारी यहाँ पर हो जाती है और इसको लेप्टोस्पायरोसिस यहाँ पर कहा जाता है। ओके, ये एक बैक्टीरिया है। ओके, और संक्रमण पूरी दुनिया में पाया जाता है, परंतु बरसात वाले जो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरिया है उसमें इसकी व्यापकता है, क्योंकि बैक्टीरिया को पनपने के लिए जो अच्छा वातावरण है वो इसी मौसम में यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। तो ये चीज़ें थोड़ी सी याद रखना। इसके अलावा आप देखोगे कि यद्यपि किसी संक्रमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित होने का खतरा बहुत कम है, लेकिन अगर आपने यौन संबंध स्थापित किए तो आपको ये बीमारी जो है वो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन इसका देखने के लिए मिल सकता है। ओके, तो सेक्सुअल ट्रांसमिशन देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ आप देखोगे कि ऐसा ही ट्रांसमिशन जो है वो मंकी पॉक्स वायरस के केसेस में भी नज़र आता है। बाकी यहाँ पर इसके कुछ दिए गए हैं कि सिम्टम्स क्या हैं, बट उसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। इसके अलावा जॉन्डिस वगैरह जिसको पीलिया कहते हैं, ये एक जल जनित रोग है, ओके। और संदूषित आहार, पानी या मैला परिवेश है तो वहाँ पर हो सकता है। यह hepatitis A, B, C, D और ई वायरस अथवा परजीवी के संक्रमण से फैलता है। इससे दवाई का अत्यधिक सेवन करते हैं, कुछ दवाइयों का ज़्यादा सेवन कर लिया या फिर दवाइयों का रिएक्शन यहाँ पर हो गया, कुछ विषाक्त पदार्थ आपके शरीर में चले गए तो जॉन्डिस जो है वो होने की संभावना यहाँ पर रहती है, ओके। और ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और वायरस डिजीज़ यहाँ पर ये निकल करके आती है। जॉन्डिस होने पर रक्त में बिलीरुबिन नामक एक पीले पिगमेंट की मात्रा बहुत अधिक बढ़ जाती है, इसीलिए इसको कहा जाता है पीलिया। और आपका शरीर जो है वो पीले रंग का हो जाता है, क्यों? क्योंकि बिलीरुबिन नाम का जो एक पिगमेंट है उसकी मात्रा यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे शरीर की त्वचा ये रंग पीला पड़ जाता है। बिलीरुबिन जो लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद हीमोग्लोबिन के टूटने से बनता है। ये कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स हैं, आपसे पूछा जा सकता है कि which of the following statement about bilirubin is correct, okay, या बिलीरुबिन नाम की टर्म निम्नलिखित में से किस चीज़ से एसोसिएटेड है। तो ऐसी जो टर्म्स हैं वो पूछी जाती हैं। ये लाल रक्त कोशिका और रेड ब्लड सेल्स में जब हीमोग्लोबिन टूटता है तो उससे बनता है और फिर यकृत में पहुंचता है, इसके बाद छोटी आंत में पहुंचता है और मूत्र और मल के माध्यम से शरीर से बाहर भी निकल जाता है। इसकी तीन स्थितियां होती हैं। वैसे तो आप देखोगे कि इसकी प्री हिप्टिक यानी कि यकृत से पहले लाल कोशिकाओं के टूटने पर हीमोग्लोबिन बिलीरुबिन में बदलता है, और हालांकि प्री हिप्टिक जॉन्डिस यानी कि परजीवी द्वारा उत्पन्न मलेरिया और सिकल सेल अनीमिया एवं थैलेसीमिया जैसी अनुवांशिक स्थितियों के कारण भी होता है। इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसकी तीन अलग अलग कंडीशन है, प्री हेप्टिक, ओके, और इस तरीके की, इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। आपको जस्ट ये याद रखना है कि पानी से होने वाली कौन सी बीमारियां हैं या फिर किस तरीके की बीमारियां यहाँ पर फैलती हैं। इसके साथ साथ वायु के माध्यम से भी कई सारी बीमारियां फैलती हैं। बहुत सारे फ्लू हैं, वायरल बुखार हैं, सर्दी खांसी, गले में खराश, ओके, ये सब हैं। 2002-2003 में सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जिसको सार्स कहते हैं, उससे पहले H five N one, H seven N nine, avian influenza, Middle East respiratory syndrome M E R S जिसको कहते हैं, ये भारी मात्रा में फैले और भारी मात्रा में इन्होंने जो है वो तबाही यहाँ पर जो है वो मचाई। काफ़ी भारी मात्रा में लोग जो हैं वो उनकी डेथ देखने के लिए यहाँ पर मिली। सार्स यही है जो कोविड नाइन्टीन वाला है, ओके, इसी तरीके का वायरस जो है वो आपका 2002-2003 में भी यहाँ पर फैला था। इसके अलावा मानसून और फंगल संक्रमण भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। मानसून और फंगल संक्रमण में आप देखोगे कि जैसे एथलेटिक एथलीट्स फुट है या रिंग वर्म है, ओके, इंटरट्रिगो है या फंगल नाखून संक्रमण है, टीनिया कैपिटिस है, ये सब कुछ फंगल बीमारियां हैं जो कि आपके शरीर में फंगस कर देती हैं, जैसा कि यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया गया है। एथलीट्स फुट के बारे में दिया गया है जिसे टीनिया पेडिस भी यहाँ पर कहा जाता है, और ये फंगल संक्रमण है, पैर की त्वचा को प्रभावित करता है, कभी-कभी अंगूठों और हाथों तक भी फैल जाता है, और किसी अगर आपने फंगस युक्त सतह को छुआ है तो आपके शरीर में ये जो है वो प्रभावित करेगा और काफ़ी बड़ी दिक्कतें इससे यहाँ पर हो सकती हैं। आप बेसिकली कोई कुछ नहीं कर सकते, ओके।
जब तक कि कंडीशन ख़त्म नहीं हो जाती। इसके अलावा रिंग वर्म जैसी कंडीशन भी आती है, जिसको दाद कहते हैं, ओके। और ये जो है वो कृमि से ना होकर के एक फंगस रोग है। इस चीज़ को याद रखना कि ये एक फंगस रोग के रूप में उभर करके आता है। त्वचा पर लाल खुरदरे चकत्ते पड़ जाते हैं और तब होता है जब संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आप यहाँ पर आ जाओ, और साथ ही साथ अलग अलग आयु वर्ग के लोगों में भी फैल सकता है, पशुओं में भी होता है, ऐसी बात नहीं है, ओके। तो ये चीज़ें हैं। नियमित जो है वो नहाना ज़रूरी है और बाल वगैरह हैं या फिर स्नान वगैरह है वो सब लगातार होते रहना चाहिए। ये सब चीज़ों के चलते आप रिंग वर्म को ख़त्म भी कर सकते हैं। ये चीज़ें यहाँ पर दी गई थी, मानसून, मानसून के रोग, ठीक है। वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है UPSC perspective से अगर आप देखें, पीसीएस वगैरह में ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं, तो उसी हिसाब से हम जो है वो कवर करते हैं। उसके अलावा भारतीय मौसम पूर्वानुमान और रंग कोड आधारित मौसम चेतावनी प्रणाली भी दी गई। ये आर्टिकल भी मानसून से ही रिलेटेड है, ओके। मानसून के दौरान कहीं पर भारी बारिश होगी तो एग्रीकल्चर की जो यील्ड है वो ख़त्म भी हो सकती है, ओके। मान लो आपने कुछ ऐसी चीज़ें उगाई हैं जिसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर वहाँ पर बारिश वर्षा हो गई तो आपकी फसल बर्बाद हो जाएगी। ऐसा ना हो, उसके लिए आपका पूर्वानुमान यहाँ पर किया जाता है कि आज बारिश होगी, आज बारिश नहीं होगी, और इसको मौसम चेतावनी प्रणाली के रूप में जाना जाता है, ओके। तो इसके बारे में अगर हम यहाँ पर बात करें तो मौसम प्रकृति की एक सामान्य प्रणाली है। वायुमंडल में लगातार चीज़ें चेंज होती रहती हैं, तापमान बदलता रहता है, आर्द्रता है, वायु वेग, विकिरण, सब चीज़ों में लगातार परिवर्तन होता है। तो अलग-अलग स्थानों के मौसम में भी परिवर्तन होते रहते हैं। मौसमी अगर हम घटके देखें तो उसमें काफ़ी सारे ऋतु परिवर्तन होते हैं, सर्दी है, वर्षा है, गर्मी, ये सब चीज़ें यहाँ पर आती हैं, ओके। तो इस तरीके से जो मौसम है जब वो लगातार चेंज होता है यानी कि डायनामिक होता है तो असंतुलित मौसमी परिवर्तनों से जनजीवन का खतरा भी यहाँ पर बढ़ जाता है। हमें नहीं पता कब कैसे वर्षा हो जाए तो हम उस हिसाब से वर्क करें। मौसमी खतरों के प्रति सतर्कता बनाए रखने के लिए और सजग रहने के लिए पूर्वानुमानों और चेतावनियों का उत्तरदायित्व जो मौसम संगठन तैयार किए गए हैं उनका यहाँ पर होता है। तो अगर हमें पहले ही पता चल जाए कि आज बारिश होगी तो हम अपने खेतों में, फसलों में पानी जो है वो ना दें, क्योंकि बारिश का पानी सफिशिएंट हो जाएगा। तो उससे हमारा क्या होगा, वाटर भी बचेगा और एक्सेसिव वाटर जो है उसका एप्लीकेशन भी नहीं होगा, ओके। तो इससे वाटर सिक्योरिटी हासिल हो सकती है, वाटर यूज एफिशिएंसी बढ़ सकती है और और तो और आपकी एग्रीकल्चर यील्ड भी बढ़ेगी, यानी पूरा मानव जीवन जो है वो प्रभावित होगा। ये तो एक एग्रीकल्चर का एग्जाम्पल था, बाकी रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सब चीज़ें भी इसी के ऊपर वर्क करते हैं। तो मौसम की जो पूर्वानुमान प्रणालियाँ हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संयुक्त राष्ट्र के अंदर विश्व मौसम विज्ञान संगठन जिसको कहते हैं डब्ल्यू एम ओ, वो इस चीज़ का काम पूरी दुनिया में यहाँ पर करता है। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी, एग्जैक्ट डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा दुनिया के सभी जो बड़े छोटे देश हैं वो भी अपने मौसम विभाग के रूप में यहाँ पर वर्क करते हैं। इनमें अलग अलग तरीके के जो मौसमी पूर्वानुमानों को समझने के लिए यंत्र जो है वो प्रयोग किए जाते हैं, जिसको लगातार संशोधन करते रहते हैं। इसमें कई सारी वैज्ञानिक तकनीकें हैं, रडार है, कृत्रिम उपग्रह, कंप्यूटर, उन सब के माध्यम से मौसम की सटीक जानकारी जो है वो लगाई जाती है। सैटेलाइट वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है इसके अंदर। हाल ही में अगर आप देखें तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने एक रिपोर्ट जारी की थी, atlas of mortality and economic loss from weather, climate and water extreme, okay.
मतलब मतलब वाटर जो आपकी वेदर है या फिर क्लाइमेट है उसमें जब इंटेंसिटी उनकी यहाँ पर बढ़ जाती है, उनकी ताकत जो है वो यहाँ पर बढ़ जाती है, तो उससे कितना लॉस होता है मानव जीवन को और इकोनॉमी को, उसके ऊपर ये रिपोर्ट यहाँ पर जारी की गई। 1970 से 2020 तक का डाटा, लगभग 50 साल का डाटा यहाँ पर उन्होंने दिया। उन्होंने कहा कि 1970 के बाद प्राकृतिक आपदाओं से बढ़ने वाली जो मौतें हैं उनकी संख्या 3 गुना यहाँ पर हो गई। तो इसको रोकने के लिए हमें पूर्वानुमानों की ज़रूरत यहाँ पर पड़ती है। अलग अलग तरीके के मौसम, जलवायु परिवर्तन, तापीय लहरें, सूखा, दावानल के केसेस जो हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं, जिससे कि तटीय इलाकों और द्वीपों के लिए जोखिम जो है वो यहाँ पर बढ़ गया। इस ये जब रिपोर्ट आई तो इसने उल्लेखनीय तथ्यों को सामने लाया कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन इनको रोकने के लिए वर्क करेगा, लगभग 193 देशों के साथ मिलकर के इसमें मदद करेगा। इसमें से आधे देशों के पास तो अपनी खुद की भी चेतावनी प्रणालियां यहाँ पर मौजूद हैं। अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के कुछ भाग हैं, कैरिबियन के कुछ भाग हैं, जिसमें भारी मात्रा में नेटवर्क जो है वो स्थापित किया गया है ता, ताकि मौसम का पूर्वानुमान जो है वो लगाया जा सके। कहीं जगहों पर नहीं भी है, लेकिन भारत के लिए गर्व की बात है कि भारत के पास इस तरीके का जो पूर्वानुमान प्रणाली है वो हमारे पास मौजूद है। वर्तमान में उसका जो आईएमडी विभाग है, मौसम विभाग है, वो तकनीकी दृष्टि से बहुत ज़्यादा सशक्त है कि हम जोखिमों से सतर्क जो है वो अपनी पॉपुलेशन को कर सकते हैं। हमारे देश में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत भारत मौसम विज्ञान विभाग ऐसा ही संगठन है जो कि कोने कोने में भारतीयों तक मौसम संबंधी जानकारी को यहाँ पर पहुँचाता है। भारत का जो मौसम विभाग है उसका अपना एक विशाल और जटिल नेटवर्क है, जिसके अंदर 33 रडार, उपग्रह, कंप्यूटर, उन्नत मॉडल, मानव संसाधनों का कुशलतापूर्वक प्रयोग किया जाता है। हम हाई रेजोल्यूशन मॉडल्स का प्रयोग करके स्थानीय पूर्वानुमानों तंत्र को सुदृढ़ करते हैं, अवलोकन तकनीकी का इस्तेमाल करते हैं, स्वचालित मौसम स्टेशनों, डॉपलर मौसम रडार, मौसम उपग्रह जैसे अत्याधुनिक जो अवलोकन प्लेटफॉर्म है उनका इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं। इसका जो बेसिकली मुख्यालय है वो दिल्ली में स्थित है। इसके अलावा चार उप मुख्यालय भी, इसके अलावा और उप मुख्यालय आपको चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, नागपुर, गुवाहाटी, नई दिल्ली के क्षेत्रीय कार्यालय भी यहाँ पर मिल जाएंगे, जिनकी मदद से ये जो है वो पूरे भारत को यहाँ पर कंट्रोल करते हैं, पूरे भारत को जो है वो बाढ़, मौसम संबंधी जानकारियाँ यहाँ पर उपलब्ध कराते हैं। ओके, भारत की जलवायु आपको पता है कि बहुत अलग है, कई तरीके के क्लाइमेटिक जोन्स इंडिया के अंदर पाए जाते हैं, विविधता जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ चक्रवात आते हैं, बाढ़, सूखा, भूकंप, भूस्खलन, हर तरीके की प्राकृतिक चुनौती आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। इसका मतलब यह है कि नुकसान भी बहुत ज़्यादा होगा। इसी नुकसान के बचाव के लिए भारत का जो मौसम विभाग है वो अहम भूमिका निभाता है। जोखिम प्रबंधन जिसको कहते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट, उसमें इंपॉर्टेंट भूमिका निभाने का काम भारतीय मौसम विभाग का ही यहाँ पर है। क्वेश्चन निकलेगा कि भारतीय मौसम विभाग बहुत अच्छा मतलब इतना उन्नत कार्य कर रहा है इंडिया के क्षेत्र के अंदर, आ, क्या बताइए इसके अंदर कुछ चुनौतियां और इन सब के बारे में बताइए। तो ऐसा आईएमडी के ऊपर भी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डेढ़ सौ वर्ड का पूछा जाए, दो सौ वर्ड का पूछा जाए, आप आराम से लिख सकते हैं। शुरुआत थोड़ा सा इंटरनेशनली कीजिएगा, फिर इंडिया के ऊपर आइए और फिर इन्होंने कितना इनका इंफ्रास्ट्रक्चर है, कैसे मदद करते हैं उसके बारे में भी आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट का टॉपिक बहुत ही कंसाइज है, कुछ लिमिटेड टॉपिक ही निकलते हैं, तो वहाँ से चीज़ें निकलने का भी चांस बन जाता है। इन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट भी चलाई है, H T T P मौसम dot I M D dot government dot in. इसके अंदर आपको जिलेवार मौसम की चेतावनियाँ, तत्काल चेतावनियाँ देखने के लिए मिल सकती हैं। अलग अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। वेबसाइट पर रडार और उपग्रह के चित्र भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर हम देखें तो कई आगामी सप्ताहों के लिए कई तरीके के पूर्वानुमान भी देता है, जिसमें ऋतुशिष्ट पूर्वानुमान है, मात्रात्मक वर्षण पूर्वानुमान है, मतलब वर्षा कब होगी, आने वाले सात दिनों में वर्षा कब हो सकती है। ओके, इस तरीके के पूर्वानुमान यहाँ पर दिए जाते हैं। इतना ही नहीं, भारत का जो मौसम विभाग है वो मौसम की सटीक भविष्यवाणी करने में महत्वपूर्ण साबित यहाँ पर होता है। और भारत और भारत का ये जो विभाग है वो सिर्फ इंडिया में नहीं, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया और मध्य पूर्व के देशों में भी मौसम और जलवायु सेवाएं प्रदान करने में हमारी भूमिका निभा रहा है। तो ये हमारी क्या है, ये हमारी जो इंटरनेशनल पॉलिसीज़ है उसमें भी सक्रिय भूमिका, अग्रणी भूमिका निभाता है। इसके अलावा जो इसरो यहाँ पर है उसने भी सार्क उपग्रह के माध्यम से जो भारत मौसम विभाग है उसके सटीक पूर्वानुमान की जानकारी के लिए आप देखो इंटरनेशनली यानी कि नेपाल, भूटान और बांग्लादेश जैसे पड़ोसी देशों को जान माल से होने वाले नुकसान को रोकने में काफ़ी सहायता मिल रही है। तो अगर आसपास के देशों को भी मौसम की जानकारी मिल जाए तो उनमें भी नुकसान को रोका जा सकता है और उनमें नुकसान को रोका जाएगा तो हमारा ट्रेड जो है वो कंटिन्यू रहेगा और हमारी भी इकोनॉमी को फ़ायदा होगा, उनकी भी इकोनॉमी को फ़ायदा होगा, बाकी इंटरनेशनल कोऑपरेशन तो यहाँ पर बढ़ेगा ही बढ़ेगा। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। अलग अलग जिलों के लिए चीज़ें तैयार की जाते हैं। इसके अलावा आप देखो कि किसानों के लिए किसानों के लिए मॉडल जो आपकी वर्षा के पूर्वानुमान है वो जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। इसके लिए कृषि सलाहकार समितियाँ जो तैयार की जाती हैं उनके ज़रिए किसानों तक मौसम संबंधी पूर्वानुमानों को पहुँचाया जाता है। ये पूर्वानुमान हर मंगलवार और शुक्रवार को लघु संदेश के रूप में यानी एम एस सॉरी जो आपके एस एम एस होते हैं उनके ज़रिए जो है वो 80 लाख से अधिक किसानों को इसके बारे में जानकारी दी जाती है। आपने फसल उगाई है, आपने पानी दे दिया, इरिगेशन दे दिया, आपका बिजली का बिल भी आएगा, पानी भी खर्च हो गया, आपने फसल में लगा दिया। लेकिन जैसे ही आपको पता लगे कि भाई आज शाम को बारिश होगी तो आपको वो सब करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी बिजली भी बचेगी, आपका पानी भी बचेगा, लेबर भी बचेगी, मेहनत भी बचेगी, और तो और पानी भी अपने आप लग जाएगा, आपको लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। लेकिन ये तभी होगा जब आपको पहले से पता लग जाए, पूर्वानुमान हो जाए। तो यही काम जो है वो किसानों तक कृषि सलाहकार समितियों के जरिए पहुंचाया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रीय कृषि मौसम विज्ञान सलाहकार सेवा बुलेटिन भी जारी करती है और जिले जिले के स्तर पर चीज़ों को जारी किया जाता है कि आज उष्णकटिबंधीय चक्रवात आ सकते हैं, आज बंगाल की खाड़ी में टेम्परेचर गिर गया है, साइक्लोन जैसी कंडीशन बन रही है, चक्रवातों की तीव्रता कितनी होगी, इन सब के बारे में जो है वो आपका जल मौसम विभाग जो है वो ये सब चीज़ें यहाँ पर उपलब्ध कराते हैं। ओके, तो ये क्षेत्रीय, वैश्विक हर तरीके का डाटा जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जो विभाग है भारत का, ये आपका इंटरनेशनली डब्ल्यू एम ओ के साथ में मिलकर के भी वर्क करता है इंडिया में इन चीज़ों को बेहतर करने के लिए। ओके, तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा कलर कोड प्रणाली भी फॉलो की जाती है। सीधे मैसेज भेजे जाते हैं किसानों के मोबाइल पर कि अगर हरे रंग का कोड भेजा गया तो आज मौसम का कोई खतरा नहीं है, आप अपना काम रेगुलर रहें। अगर पीले रंग का कोड यहाँ पर भेजा गया तो इसका मतलब है सतर्क रहें, और अगर ऑरेंज कलर का भेजा गया तो इसका मतलब है तैयार रहें, और अगर यहाँ पर आपका रेड रंग का भेजा गया तो इसका मतलब है कार्रवाई करें। रेड रंग का होने का मतलब यह है कि बेहद ख़राब मौसम की स्थिति यहाँ पर होगी और निश्चित रूप से आपको कोई भी यात्रा, कोई भी यात्रा यहाँ पर नहीं करनी, बिजली भी बाधित रह सकती है, ऐसी परिस्थितियाँ बन सकती हैं, वो तब मौसम विभाग के द्वारा रेड अलर्ट जारी किया जाता है। जीवन के लिए जोखिम जो है वो बढ़ जाते हैं। रेड अलर्ट का सीधा सीधा मतलब ये होता है कि लोग मौसमी खतरे के लिए पूरी कमर कस के तैयार रहें और यथासंभव उनको वहाँ से हटना भी पड़ सकता है, यानी कि टेम्पररी डिस्प्लेसमेंट भी देखने के लिए मिल सकता है। तो ये जो है वो आपको मिल जाएगा रेड अलर्ट के बारे में कि किस तरीके से मौसम विभाग रेड अलर्ट जारी करता है। तो कलर कोड किस लिए जारी किए जाते हैं? ताकि लोगों तक आसानी से चीज़ों को पहुंचाया जा सके। भीषण गर्मी, शीतलहर, अलग अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर आती हैं, उसके लिए चेतावनी जारी करने के लिए, उनकी गंभीरता को सामने लाने के लिए ये कलर कोड प्रणाली जो है वो 2016 में शुरू की गई और ब्रिटेन के मौसम विभाग के बाद भारत सहित कई देशों ने इस रंग आधारित मौसम चेतन प्रणाली को अपनाया है। ओके, इसमें अलग अलग रंगों के जरिए हम लोगों को बताते हैं, उनको सचेत करते हैं कि भाई आज मौसम कैसा रहेगा, किस तरीके से काम हो, किस तरीके से ना हो। ओके, तो ये जो कलर कोडिंग है ये आपको याद रखनी है। चार तरीके के कलर कोड्स हैं, ज़्यादा नहीं है, इसलिए चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके साथ साथ यहाँ पर डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र के बारे में दिया गया था। इनको साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है और इनकी जीवनी हमें यहाँ पर नहीं पढ़नी, सिर्फ और सिर्फ याद रखिए कि there is something called cyclone man of India. इनको जो है डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा आईएमडी के बारे में वैसे मैंने आपको यहाँ पर काफ़ी कुछ बता दिया। ओके, आईएमडी जो है वो मौसम निगरानी का राष्ट्रीय केंद्र उभर करके आता है इंडिया के अंदर में, पूर्वानुमान यहाँ पर करता है कैसे चक्रवात आएंगे कैसे नहीं आएंगे। आईएमडी के अंदर मैंने बताया तैंतीस तरीके के डोपलर मौसम रडार हमारे पास मौजूद हैं, ऐसे सात सौ पैंतीस के करीब स्वचालित मौसम केंद्र हैं। इसके अलावा तेरह सौ पचास के करीब रेंज गेज स्टेशन मिल जाएंगे। इस तरीके से चीज़ें मिल जाएंगी। ओके, तो उपग्रहों का प्रयोग जो है वो आपका इनके मॉनिटर के अंदर में भी यहाँ पर किया जाने लगा। भारत विश्व के विकासशील देशों में पहला देश है जिसके पास मौसम की निगरानी के लिए अपना खुद का भूस्थिर उपग्रह इनसेट जो है वो यहाँ पर मौजूद था। सो 1960 में हमने ये जो है वो उपग्रह उपयोग में लाने शुरू किए। 1961 में उपग्रहों का प्रयोग जो है वो मौसम पूर्वानुमान के लिए यहाँ पर किया जाने लगा। 1970 में कंप्यूटर यहाँ पर आया, उन्नीस सौ तिरासी में इनसेट उपग्रह यहाँ पर आए और उसके बाद मौसम की जानकारी के लिए जो उपग्रह हैं वो बढ़ने तेज़ी से शुरू हो गए। उन्नीस सौ इकहत्तर में उड़ीसा में जब प्रलयकारी चक्रवात आया तो भारत सरकार ने कहा कि तटीय क्षेत्रों में दस ऐसे रडार लगाए जाने चाहिए और हमने रडार लगाए। मौसम विज्ञान विभाग ने लगातार नए अनुप्रयोग किए, सेवाएं की, रिसर्च की, डेवलपमेंट की और एक सौ पचास वर्षों के इतिहास में हमने अपने बुनियादी ढांचे को इतना मजबूत बनाया है कि अभी कोई भी चेतावनी यहाँ पर आती है तो उसका पूर्वानुमान जो है वो हम यहाँ पर लगा पाते हैं। किसानों को, लोगों को जान माल की हानि ना हो, उस सबसे बचने के लिए काम यहाँ पर किया जाता है। ओके, तो ये सब पॉइंट जो है वो आपको यहाँ पर पता होने चाहिए। इसके अलावा एक और वेबसाइट यहाँ पर जो है वो चलाई जाती है, डेट्स कॉल्ड मीटियो अलार्म, नाम से ही है, मेट्रोलॉजी से रिलेटेड जो अलार्म है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इस वेबसाइट पर पूरी दुनिया में यहाँ पर जो है वो डाटा पब्लिश किया जाता है कि आज मौसम कैसा रहेगा, कैसा नहीं रहेगा, और इसको रेगुलर अपडेट किया जाता है। इस वेबसाइट पर जाकर आप रीजनल, इंडियन और आ, किसी भी कंट्री के लेवल पर चीज़ों को जान सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि किस तरीके से वर्क करती है। तो इसके बाद यहाँ पर आर्टिकल दिया गया था और आर्टिकल में बेसिकली एक जो आपके प्रफुल्ल चंद्र राय जी हैं, जिन्होंने केमिकल इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी महत्वपूर्ण काम यहाँ पर किए, ओके, इनके बारे में दिया गया था। आपसे पूछा जा सकता है कि जब स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी जी और भगत सिंह जो हैं वो अपनी ज़िंदगी को यहाँ पर दांव पर लगा रहे थे, उस समय आपके जो विज्ञान के साधक थे जिनका नाम है प्रफुल्ल चंद्र राय जी, उनका क्या योगदान था स्पेशली स्वतंत्रता के आंदोलन में ही, ओके, और वो किस तरीके से चीज़ों को आगे बढ़ा रहे थे, तो पूछा जाता है। ओके, और ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरीके से केमिस्ट्री पर ही फोकस कर रहे थे। केमिस्ट्री तो एक एज ए सब्जेक्ट यहाँ पर हो गया, ओके, लेकिन उसके साथ साथ ये जो है वो स्वतंत्रता पर भी यहाँ पर ध्यान दे रहे थे। उसके इनके बारे में हम जानेंगे। ओके, हम इनका पूरा जीवन तो नहीं जान सकते कि किस तरीके से पैदा हुए या कैसे हुआ, लेकिन काफ़ी सारी जो है वो चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। लाइक आप देखोगे कि 1885 के अंदर एडिनबर्ग विश्वविद्यालय में एक निबंध प्रतियोगिता थी और इसका विषय था कि India before and after mutiny, Bharat विद्रोह से पहले और बाद में। ओके, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद और पहले कैसा भारत था उसके ऊपर निबंध था। तो ये जो हैं वो आपके प्रफुल्ल चंद्र राय जी, ये इसको तैयार करके ले गए। दिन रात इन्होंने बजट और वित्त पर ढेर सारे आंकड़े इकट्ठे किए और बताया कि कैसे अर्थव्यवस्था अठारह सौ सत्तावन से पहले कैसी थी, अठारह सौ सत्तावन के बाद की कैसी थी। इनके निबंध को सुना गया, हालांकि पुरस्कार वगैरह तो नहीं दिया गया क्योंकि काफ़ी क्रिटिकल तरीके से जो है इसको यहाँ पर इन्होंने जाहिर किया। इन्होंने कहा कि ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ जहरीले वक्तव्य जो हैं वो इस निबंध के अंदर लिखे गए हैं। तो आप समझिए कि इन्होंने इतनी मेहनत की सिर्फ इस चीज़ को बाहर करके लाने के लिए कि आखिर किस तरीके से ब्रिटिश शासन जो है वो इंडिया को प्रभावित यहाँ पर कर रहा है, किस तरीके से इकोनॉमिकली तरीके से जो वेल्थ है उसका ड्रेन यहाँ पर किया जा रहा है। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर आएंगी। इसके अलावा इनके निबंध में एक पुस्तक के रूप में भी प्रकाशित यहाँ पर की गई, जिसको क्योंकि इंडिया के perspective से तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक थी, ब्रिटिशर्स के perspective से देखें तो ये उनके लिए एक तरीके से उनके खिलाफ जा रही थी, लेकिन हमारे लिए तो ये सब कुछ थी। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर आगे बढ़ी। इसके बाद ये विदेश से लौट करके आए अठारह एटीन एटी नाइन के अंदर में, और इन्होंने जो है वो प्रेसिडेंसी कॉलेज के अंदर रसायन विभाग के व्याख्याता के रूप में जो है वो योगदान दिया। तो कुल कुल मिला के हमें आठ आठ दस पॉइंट यहाँ पर जानने जिससे कि हम एक दो सौ वर्ड का इससे यहाँ पर लिख पाएँ कि आखिर प्रफुल्ल चंद्र राय जी का क्या योगदान था, उनके बारे में यहाँ पर जानना है। ओके, प्रफुल्ल चंद्र राय जी ने शोध जो है जब यहाँ पर किया तो बाजार में मिलने वाली जो खाद्य सामग्री थी उनमें बहुत अधिक मिलावट यहाँ पर होती थी। मिलावट की तरफ इन्होंने यहाँ पर ध्यान दिया, यानी कि अडल्ट्रेशन की तरफ यहाँ पर ध्यान दिया। और इसमें दिखेगा कि जन स्वास्थ्य और राष्ट्रीय संपदा दोनों को नुकसान मिलावट की वजह से यहाँ पर हो रहा था। इन्होंने पाया कि शुद्ध मानक जो पदार्थ हैं उनके मानक स्तर भारत के अलग थे, ब्रिटेन में अलग थे। ब्रिटेन में चीज़ें बहुत ज़्यादा साफ स्वस्थ मिल रही थी, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं था। मसलन शुद्ध दूध में मक्खन का प्रतिशत इंडिया में कम, वहाँ पर ज़्यादा। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर निकल करके आ रही थी। तीन वर्षों तक इन्होंने घोर परिश्रम किया और उन्होंने chemical examination of certain Indian food stuff के नाम से एक शोध पत्र लिखा और उसे एशियाटिक एशियाटिक सोसाइटी के जर्नल में भेजा। तो ये पत्र ये बताता था कि इंडिया के अंदर जो फूड की क्वालिटी है वो कितनी ज़्यादा ख़राब यहाँ पर है। तो आप समझो कि इन्होंने जो है वो इस चीज़ पर फोकस किया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। ओके, इतना याद रखोगे तो भी यहाँ पर चलेगा। एक चीज़ तो आपको यहाँ पर मिल गई। इसके अलावा इन्होंने जो है वो जंतु विज्ञान की तरफ भी फोकस किया। इनकी खासा जो दिलचस्पी भी थी जीव जंतु पौधों में। ओके, और ये चीज़ें भी थोड़ी सी याद रखना। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट, इन्होंने बंगाल केमिकल्स की स्थापना की। और प्रफुल्ल चंद्र राय जी जब शिक्षण और शोध कार्य में स्थायी होते चले गए तो उन्हें रोजगार के साधन बढ़ाने की ज़रूरत यहाँ पर पड़ी, क्योंकि रोजगार बेसिकली जो आपका शोध कर रहे हैं उसके लिए पैसा जो है वो इतनी आसानी से नहीं आने वाला, इसके लिए रोजगार के साधन बढ़ाने पड़े। और इन्होंने जब गहन जाँच पड़ताल की और बाज़ार कीमतों का अध्ययन किया तब पता लगा कि हम जो है वो इस तरीके से बंगाल केमिकल्स की स्थापना कर सकते हैं। उन्होंने देखा कि सल्फ्यूरिक जो एसिड है उसका रासायनिक उद्योगों की जननी है और सल्फ्यूरिक एसिड का भारी मात्रा में उत्पादन होना ज़रूरी है। तो इन्होंने इसका उत्पादन जो है वो यहाँ पर किया। इससे इन्होंने फिर नाइट्रिक और हाइड्रोक्लोरिक एसिड यहाँ पर बनाए और इनके उत्पादन की प्रक्रिया यहाँ पर बढ़ानी शुरू की। ये जो है वो आपके अलग अलग तरीके के मेडिसिन सिस्टम में भी इस्तेमाल यहाँ पर किए जाने लगे। दवाइयाँ खासकर रसायनों के टिंकर टिंचर जो हैं ये सब यहाँ पर बनने लगे। और इन्होंने जो है वो एक कंपनी यहाँ पर खोली जिसका नाम था बंगाल केमिकल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स। और इस कंपनी के निर्माण और विकास के लिए उन्होंने अपना समय भी लगाया, पूंजी भी लगाई। तो योगदान के में मैं आपको तीसरा पॉइंट यहाँ पर बता रहा हूँ जो इन्होंने यहाँ पर मदद की, किस तरीके से काम किया। देखो मैं सब कुछ नहीं बता सकता, बहुत योगदान होंगे, ओके, लेकिन हमें अभी एग्जाम के पर्पज़ से कुछ योगदान जो है वो यहाँ पर जानने हैं। इन्होंने आपकी मर्क्यूरस नाइट्रेट की खोज भी यहाँ पर की। 94 के अंदर प्रेसिडेंसी कॉलेज की नई रसायन प्रयोगशाला का जब उद्घाटन हुआ तो प्रफुल्ल चंद्र राय जी जो हैं वो अपनी आत्मकथा में कहते हैं कि उसी समय उन्होंने अपने जो मूल शोध कार्य थे उनमें दुगनी गति से वर्क करना यहाँ पर शुरू किया। उन्होंने भारतीय खनिज की जाँच और विश्लेषण जो है वो भी यहाँ पर शुरू की। इन्होंने एक पीले रंग के क्रिस्टल उसका जमाव भी लगातार यहाँ पर उसको देखा। पहले इनको लगा एक क्षारीय लवण है, लेकिन बाद में जब पता चला कि ये जो तत्व है वो आपका मर्क्यूरस लवण है और नाइट्रेट दोनों का ही था। ओके, मतलब ये एक यौगिक के रूप में निकल करके आया और इस मर्क्यूरस नाइट्रेट की खोज ने एक के बाद एक यौगिकों की खोज का रास्ता खोल दिया। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है कि इन्होंने जो है वो मर्क्यूरस नाइट्रेट की खोज भी यहाँ पर की। यह एक आमूल परिवर्तनकारी मौलिक शोध के रूप में उभर करके आया। इसके अलावा दुनिया के जो शीर्ष रसायनविद और थे उनकी तरफ से इनको काफ़ी सारी बधाइयाँ यहाँ पर दी गईं और ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं। इसके अलावा स्वतंत्रता संघर्ष में भी इन्होंने काफ़ी योगदान दिया। विज्ञान में तो इनका योगदान था ही, निरंतर राष्ट्रीय स्कूलों को स्थापित करते रहे, छुआछूत की समस्या को हल किया, तो सोशियो जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी उनको भी उभार करके लाए। और साथ में अगर आप देखें तो असहयोग आंदोलन जब अपनी पूरी ऊंचाइयों पर था तब उन्होंने गर्जना की कि विज्ञान प्रतीक्षा कर सकता है, स्वराज नहीं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर हो गई। ओके, इस लाइन को आप यहाँ पर याद रखोगे, इस लाइन को याद रखोगे। और रोलेट एक्ट के विरोध में कलकत्ता के टाउन हॉल में इन्होंने एक सभा भी बुलाई और ये सभा जो है वो आपकी चितरंजन दास जी के द्वारा हेड थी। दर्शकों में प्रफुल्ल चंद्र जो हैं वो सबसे पीछे खड़े थे, लेकिन मन जो है वो इनका इसी तरफ था कि स्वतंत्रता आंदोलन को किस तरीके से और ज़्यादा तीव्रता यहाँ पर दी जा सकती है। इस अवसर पर प्रफुल्ल चंद्र जी ने यह भी कहा कि इस तरीके के अवसर जब जब आते हैं उन्हें लगता है कि परख नली को छोड़कर, यानी कि जो केमिकल इक्विपमेंट यहाँ पर होता है, अब सीधे देश की सेवा की जाए। तो आप देखिए कि स्वतंत्रता संघर्ष जो है उसमें इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट योगदान दिया। तो इस तरीके से आप एक अच्छा ऐसे यहाँ पर लिख सकते हो अगर आप इन चार पाँच पॉइंट्स को भी यहाँ पर लिख देते हैं तो। ओके, इसके अलावा इनके अलावा आप देखोगे कि शुक्रदेव प्रसाद जी के बारे में भी यहाँ पर बताया गया था। हिंदी विज्ञान लेखन के शख्सियत हैं शुक्रदेव प्रसाद जी। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में बहुत अच्छा जो कलम है इन्होंने यहाँ पर चलाई है। लगभग 150 से अधिक पुस्तकें विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में यहाँ पर लिखी हैं। विज्ञान भारती, विज्ञान वैचारिक, इन सब चीज़ों पर यहाँ पर काफ़ी सारी पुस्तकें और इनके जो पुरस्कार हैं वो भी यहाँ पर दिए गए हैं, लेकिन ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं, आप जस्ट इनका नाम याद रखें और ये किस फील्ड से एसोसिएटेड थे उसको भी आप यहाँ पर याद रखेंगे। हिंदी विज्ञान लेखन से ये जो हैं वो जुड़े हुए थे, बस इतना आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। ओके, तो हिंदी विज्ञान लेखन से ये जो है वो एसोसिएटेड थे, यानी कि हिंदी में लिखते थे लेकिन लिखते थे विज्ञान और प्रौद्योगिकी के ऊपर। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है पूरी मैगजीन का, और वो है आपका अंतरिक्ष मलबे के ऊपर। अंतरिक्ष मलबा जो है वो एक चिंताजनक स्थिति के रूप में उभर करके आ रहा है। इस आर्टिकल को खासा इंपॉर्टेंस दिया गया है और ये पूरी मैगजीन का मेरी तरफ से सबसे अच्छा आर्टिकल निकल करके आता है। अंतरिक्ष में पहली बार मानव निर्मित उपग्रह स्पुतनिक फोर, स्पुतनिक यहाँ पर भेजा गया 4 अक्टूबर 1957 को रूस के द्वारा भेजा भेजा गया था। जब किसी ने ये नहीं सोचा था कि एक दो भेजेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन और नई समस्याएं यहाँ पर आकर के खड़ी हो गई। हर अंतरिक्ष यान के लॉन्चिंग के बाद कुछ ना कुछ कचरा जो है वो अंतरिक्ष में रह जाता है। जब हम अंतरिक्ष में जो है वो एक स्पेस यान भेजते हैं, उसकी लाइफ पूरी हो जाती है। लाइफ पूरी होने के बाद वो इधर उधर घूमता रहता है। ओके, होने के बाद वो किसी और अन्य सैटेलाइट और अंतरिक्ष यान से टकराता है, जिसके कारण काफ़ी सारा मलबा यहाँ पर इकट्ठा हो जाता है। वर्तमान समय में कई सारे जो मानव निर्मित उपग्रह हैं वो पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे हैं। अपना मिशन पूरा होने के बाद कुछ पृथ्वी पर वापस आ जाते हैं, लेकिन कुछ पृथ्वी पर वापस नहीं आ पाते, छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित हो जाते हैं। और अंतरिक्ष कचरे में आपके क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु, उल्कापिंडों के टुकड़े, पुराने उपग्रहों के टुकड़े, रॉकेट ईंधन, ये सब चीज़ें अंतरिक्ष कचरे के अंदर में आ जाती हैं। इनकी ट्रैकिंग करना भी एक चुनौतीपूर्ण कार्य हो जाता है।
अंतरिक्ष का मानव जनित मलबा उतना ही हानिकारक है जितना धरती पर मौजूद प्रदूषण। ओके, कई सारे अंतरिक्ष यात्रियों के लिए ये गंभीर खतरा भी बन गया है। अंतरिक्ष मलबे को ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन उसके लिए हाल ही में उपकरण बनाया गया। इस उपकरण का नाम है लिडार, L I D A R। आपको खासा नाम याद रखना है। रडार और ऑप्टिकल डिटेक्टर का संयोजन इसको कहा जाता है। ओके, इसके अंदर टेलीस्कोप, रडार और सेंसर, इन सब का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। और इंजीनियर्स और उनकी टीम ने मिलकर के light detection and ranging technology, English में इसको कहते हैं लिडार, इसको यहाँ पर डेवलप किया और इसकी मदद से देश का पहला orbital space debris monitoring and tracking system उसको भी तैयार किया गया है। नाम से स्पष्ट है, ऑर्बिटल और स्पेस में जो डेब्रिज है उसकी मॉनिटरिंग और ट्रैकिंग यहाँ पर की जाएगी। 10 सेंटीमीटर तक के आकार के जितने भी टुकड़े अंतरिक्ष में मौजूद होंगे, कचरा मौजूद होगा, उसको यहाँ पर मॉनिटर किया जा सकता है। 2021 में चीन का रॉकेट था लॉन्ग मार्च 5B, वो अपनी कक्षा से भटक गया और वापस पृथ्वी पर गिर गया। नुकसानदायक हो सकता था, पर गनीमत ये थी कि इसके जो अवशेष हैं वो पानी में गिरे, हिंद महासागर में गिरे और नष्ट हो गए। इस घटना के बाद अंतरिक्ष में लगातार जो है वो कचरा बढ़ने की बहस फिर से शुरू हो गई। अध्ययन के मुताबिक इस समय वर्तमान में लगभग 8400 टन से अधिक जो कचरा है वो अंतरिक्ष में मौजूद है और ये लगातार बढ़ता चला जा रहा है और कभी अगर पृथ्वी पर गिरा तो भारी नुकसान यहाँ पर पहुँच जाएगा। इसलिए ये समस्या बढ़ती चली जा रही है, इस समस्या को रोकने की ज़रूरत यहाँ पर है। खतरा इसीलिए और ज़्यादा बड़ा हो जाता है क्योंकि इसके बढ़ने की गति बहुत तेज़ होती है। अंतरिक्ष कचरा बहुत तेज़ी से जो है वो स्पेस में यहाँ पर घूमता है। लगभग आप देखो कि अट्ठाईस हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से यहाँ पर घूमता है। अगर कोई अंतरिक्ष यान इस कचरे से टकरा गया तो उसके वो नष्ट यहाँ पर हो जाएगा। कई सारी अंतरिक्ष संस्था जैसे नासा वगैरह हैं, उनकी विशिष्ट एजेंसीज होती हैं, कई समय से अंतरिक्ष मलबों की पहचान कर रही हैं या दूसरे उपग्रह इससे ना टकराए उसकी भी पहचान यहाँ पर करती हैं। तो अंतरिक्ष कचरे से निपटने की तैयारियाँ जो हैं वो लगातार चल रही हैं। नासा के अंदर आपका ऑर्बिट ऑर्बिटल डेब्रिस प्रोग्राम ये यहाँ पर चलता है और इस प्रोग्राम के जब आंकड़े यहाँ पर निकाले गए तो पता चला कि अंतरिक्ष में सबसे ज़्यादा कचरा रूस, अमेरिका और चीन जो है वो यहाँ पर पैदा कर रहे हैं। खगोलीय कचरा भी इसको कहते हैं या फिर अंतरिक्ष कचरा आप इसको कह सकते हैं, ऑर्बिटल डेब्रिस कह सकते हैं। इसको हटाने के लिए नए नए प्रयोग जो है वो यहाँ पर चल रहे हैं। नासा की ऑर्बिटल डेब्रिस वैधशाला यानी कि लेबोरेटरी भी यहाँ पर है। उन्होंने ऐसे एक यंत्र का निर्माण किया जो कि अंतरिक्ष मलबे में तीन मीटर तक का जो टुकड़ा यहाँ पर होगा उसका पता लगा सकता है। तो इससे जो है वो ये अंतरिक्ष मलबे का पता लग सकता है। ऐसे ही जापान की कंपनी ने भी अंतरिक्ष से कचरा हटाने के लिए एक ऐसा ही उपग्रह लॉन्च किया जो खराब हो चुके जो उपग्रह हैं या अवशेष हैं उनका पता लगाएगा, पृथ्वी पर वापस उनको लेकर के आएगा। इसके लिए एक सैटेलाइट जिसको कहते हैं एस्ट्रो स्केल, वो भी इस पर काम यहाँ पर कर रहा है। तो इसी तरीके से जो यूरोप की अंतरिक्ष एजेंसीज हैं वो भी कई तरीके के इन्हीं उपायों पर वर्क कर रही हैं। जैसे कि एक उन्होंने बनाया है ईडी ऑर्बिट मिशन, और इसमें जो हारपून है या रोबोटिक आर्म है, ऐसी आधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल करके 8000 से 1000 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो कचरा यहाँ पर है उसको ट्रैक करने का काम यहाँ पर करते हैं। तो यानी कि रोबोटिक्स का इस्तेमाल करके कचरे को ख़त्म करने की कोशिश जो है वो यहाँ पर की जा रही है। यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने 2025 तक क्लियर स्पेस वन नाम का जो योजना है वो भी यहाँ पर तैयार की है। तो याद रखना किसकी योजना है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी की।
क्या नाम है? क्लियर स्पेस वन। नाम से स्पष्ट है, स्पेस को क्लियर करना है। उधर दूसरी तरफ अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उसने भी चिंता जताई है कि ये बहुत तेज़ी से यहाँ पर बढ़ती चली जा रही हैं, इसीलिए मानव मिशन भेजना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। ओके, तो ये टुकड़े जो हैं वो लगातार चक्कर लगाते हैं और काफ़ी खतरनाक जो है वो यहाँ पर हो जाते हैं। तो इस तरीके का कचरा जो है वो यहाँ पर लगातार पैदा हो रहा है। चीन का कचरा हमारे देश से लगभग 20 गुना ज़्यादा निकल करके आ रहा है। तो चीन के ऊपर टारगेट करते हुए इस चीज़ को कहा गया कि नासा जो है वो सिर्फ 1% कचरे को पैदा करता है, जबकि चीन जो है वो काफ़ी 20 गुना तक ज़्यादा कचरा यहाँ पर जनरेट करता है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें निकल करके आ रही हैं। अंतरिक्ष में फैले मलबे से निपटने के लिए दुनिया के अनेक देश जो हैं वो गंभीरता से विचार भी कर रहे हैं। नासा ने कई देशों के साथ महत्वपूर्ण सुझाव भी दिए हैं जिन्हें अपनाकर अंतरिक्ष में कचरे की समस्या से निपटा जा सकता है। जैसे अगर हम बात करें तो पहला सुझाव यह है कि किसी मिशन के पूरा होने पर अंतरिक्ष यान में बच जाने वाले किसी भी ऊर्जा स्रोत और उससे जुड़ी चीज़ों को हटा दिया जाए ताकि कचरा पैदा ही ना हो, क्योंकि वो टूटता रहेगा फिर टकरा टकरा करके, अदरवाइज उसको पहले ही यहाँ पर हटा लो। दूसरा सुझाव यह है कि हम ऐसे अंतरिक्ष यान का निर्माण करें जो कचरे को एक जगह रखे और बाद में इस कचरे को वहाँ से हटा दे। तीसरा सुझाव ये निकल करके आता है कि अंतरिक्ष यान को ऐसी सामग्री से बनाया जाए जिसमें अंतरिक्ष यान के कचरे के दोबारा वायुमंडल में प्रवेश करने पर कचरा खुद ही खत्म यहाँ पर हो जाए। तो सेल्फ डिस्ट्रक्शन वाला जो कचरा है वो इस तरीके का मटेरियल यहाँ पर यूज़ किया जाए। सामान्यतः रॉकेट जो हैं वो ऐसी एक विशेष धातु से बनाए जाते हैं। इससे एक नुकसान ये होता है कि मिशन के बाद कचरा या तो समुद्र में गिर जाता है या फिर अंतिम चरण के बाद इस अंतरिक्ष में रह जाता है। तो यहाँ पर तो हमारा ना तो हम उसको रीयूज़ कर पा रहे हैं और ऊपर से हम यहाँ पर कचरा भी इकट्ठा कर पा रहे हैं, तो दोनों चीज़ें यहाँ पर गलत हो गई। इसी तरीके से भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है इसरो, वो भी इस तरीके की भविष्य की टेक्नोलॉजी पर मदद यहाँ पर कर रही है। उद्देश्य ये है कि समुद्र में सैटेलाइट का कचरा ना गिरे, क्योंकि वहाँ पर गिरा तो समझ लो और ज़्यादा प्रॉब्लम मेराइन इकोसिस्टम को यहाँ पर हो सकती है। अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतरिक्ष क्षेत्र के कानून की बात की जाए तो अंतरिक्ष संबंधी प्रयोगों को लेकर के हमने जो है वो 1967 में बाह्य अंतरिक्ष संधि यहाँ पर बनाई गई थी। आउटर और जो आपका स्पेस है उससे रिलेटेड ट्रीटी जो है वो साइन यहाँ पर की गई थी। ओके, और इसका जो नाम सबसे पहले आता है। इसके अलावा एक कन्वेंशन और है जिसका नाम है convention on international liability for damage caused by space objects. ये जो है वो साइंस 1972 में यहाँ पर हुई थी। इन दोनों संधियों के दौरान इसमें कहा गया है कि आप देखो कि कि जो देश अंतरिक्ष में किसी रॉकेट या किसी ऐसे प्रक्षेपण को लॉन्च करेगा वह उसके ज़मीन पर गिरने से हुए नुकसान का जिम्मेदार खुद होगा। ये बात इस ट्रीटी के अंदर में लिखी गई है। जैसे 1978 में सोवियत सैटेलाइट अंतरिक्ष से गिरते हुए कनाडा पर जा गिरा था, तब सोवियत संघ ने कनाडा में जो नुकसान हुआ उसकी पूरी भरपाई यहाँ पर की थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा। दोनों ट्रीटीज़ का नाम आपको यहाँ पर याद रखना है। तो कई सारे नियम कानून तो हैं, लेकिन उनको बाध्यकारी जो है वो आपको यहाँ पर बनाना पड़ेगा, जिससे जो है वो इस शक्ति थोड़ी सी बढ़े और अंतरिक्ष कचरे से निपटने की समस्या खत्म यहाँ पर हो सके। तो ये चीज़ें मिलेंगी। इसके अलावा अल नीनो के बारे में यहाँ पर फिर से दिया गया है। अल नीनो तय करता है भारत का मौसम, और अल नीनो के बारे में दोबारा से चीज़ें क्लियर की गई हैं।
अल नीनो के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ, पेरू के कोस्ट पर क्या होता है, इंडिया पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, लेकिन हम इसको फिर से देख सकते हैं। मई के महीने में इस बार आप देखो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, हीट वेव्स की कंडीशंस भी यहाँ पर बढ़ गई, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गया। इन सब का कारण जो है वो कुल मिला के अल नीनो के रूप में यहाँ पर सामने आया। अल नीनो और ला नीना का प्रभाव किस तरीके से पड़ता है उसको इस पर्टिकुलर आर्टिकल में हम यहाँ पर देखेंगे। ये घटना बेसिकली 1600 के करीब यहाँ पर निकल करके आई। 1600 के करीब पश्चिमी पेरू के समुद्र तट पर मछुआरों ने इस घटना को यहाँ पर दर्ज किया और वहाँ पर क्रिसमस के आसपास टेम्परेचर जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ गया और इस टेम्परेचर को बढ़ने को ही हमने जो है वो स्पेनिश शब्द अल नीनो का नाम यहाँ पर दिया, जिसका अर्थ होता है छोटा बच्चा या बॉल इशू, इसको चाइल्ड क्राइस्ट भी कहते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। ये घटना प्रशांत महासागर में होती है। असामान्य रूप से पानी जो है वो गर्म यहाँ पर हो जाता है। पूरा नाम अल नीनो डी नविदाद यहाँ पर दिया गया था, लेकिन बाद में इसको सिर्फ अल नीनो के नाम से यहाँ पर जाना जाने लगा। अल नीनो असल में मध्य और पूर्व मध्य भूमध्य रेखा समुद्रीय स्तर पर यहाँ पर होता है। ओके, भूमध्य रेखा आप देखो, अगर ये मैप है तो मैप के बिल्कुल बीच में से होकर के जाएगी और वहाँ पर जो एरिया पड़ेगा वो आपका पेरू का कोस्ट भी उसी एरिया के अंदर पड़ता है और यहाँ इस पर्टिकुलर एरिया में कंडीशन जो है वो होती है। ओके, नियमित अंतराल पर एक कंडीशन दिखती है, लगभग तीन से चार साल में आपको अल नीनो जो है वो दिखता है यहाँ पर। इसके अलावा कभी-कभी ये टेम्परेचर बढ़ जाता है तो अल नीनो की कंडीशन होती है, इसके विपरीत ला नीना की कंडीशन भी होती है जिसमें टेम्परेचर जो है वो यहाँ पर कम हो जाता है, इसको ला नीना कहा जाता है। अल नीनो जो है वो स्पेनिश भाषा का शब्द यहाँ पर आता है ला नीना की तरह ही, और ला नीना जो है वो कभी-कभी उसको एल वियोजो और अल नीना विरोधी भी यहाँ पर कहा जाता है। ओके, तो ये चीज़ें मिल जाएंगी। ला नीना का मतलब होता है छोटी बच्ची और यहाँ पर जो है वो अल नीनो का मतलब होता है छोटा बच्चा। खैर ये सब मज़े की चीज़ें हैं, ये सब आपका पीसीएस तक तो पूछ लेते हैं लेकिन यूपीएससी इसको नहीं पूछेगी। दक्षिणी अमेरिका से भारत तक के मौसम में बदलाव बड़े बड़े कारण जो हैं वो अल नीनो और ला नीना के कारण ही होते हैं। ये गलत लिखा है इन्होंने, दोनों जगह अल नीनो लिख दिया। अल नीनो और ला नीना के कारण दक्षिणी अमेरिका के उस कोस्ट पर जो कुछ होगा भारत में भी उसका इम्पैक्ट यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। अल नीनो का संबंध भारत व ऑस्ट्रेलिया में गर्मी और सूखे से है और जो ला नीना है उसका संबंध भारत के लिए वरदान कहा जाता है। जब ला नीना जैसी कंडीशंस होती हैं तो इंडिया के अंदर टेम्परेचर जो है वो मॉडरेट रहता है या फिर कम रहता है, कूल लाइक कंडीशंस रहती हैं। और लेकिन जब यहाँ पर आप देखोगे कि अल नीनो की कंडीशन होती है तो चीज़ें उल्टी हो जाती हैं। ओके, तो इसका असर लगातार यहाँ पर पड़ता है और अल नीनो ला नीना की घटनाएं पेरू के तट पर होती हैं, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर भी होती हैं। हवाओं की गति का भी प्रभाव इसका पड़ता है। और तो और ये आपकी भूमध्य रेखा पर होती है, तो भूमध्य रेखा पर टेम्परेचर जो है यानी कि सूरज की किरणें लगभग 12 घंटे तक यहाँ पर पड़ती हैं, जिसकी वजह से सूरज की जो ऊष्मा है वो अधिक समय तक उस पर्टिकुलर एरिया पर पड़ती हैं और अधिक गर्मी बढ़ जाती है, जिससे कि समुद्र की सतह का तापमान भी प्रभावित होता है। अब ये तो यहाँ का फेज़ हो गया आपका पैसिफिक का, इससे इंडिया को कैसे इंपैक्ट होता है तो उसके लिए आपका आता है the walker circulation, इसको वॉकर चक्रवात भी यहाँ पर कहा जाता है।
इसमें बेसिकली होता क्या है, आप देखो कि आम तौर पर जब ना तो लानीना की कंडीशन है ना ही अल्नीना की कंडीशन है, आमतौर पर सामान्य परिस्थिति में जो भूमध्य हवाएं हैं वो पूरब से पश्चिम की तरफ बहती हैं। आपको पता है ट्रेड विंड्स के रूप में यहाँ पर हो गई, इसको वेस्टर्लीज भी यहाँ पर, ओ सॉरी ईस्टर्लीज भी यहाँ पर इसको कह देते हैं, ओके, और इसकी और यहाँ पर बहती हैं। इसके अलावा जो समुद्र यहाँ पर गर्म हुआ आपका पेरू के कोस्ट पर, ओके, गर्म हो चुके समुद्र जल को ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट की ओर यहाँ पर बहा करके ले जाते हैं। ये जो आपका यहाँ पर पेरू के कोस्ट पर पानी गर्म हुआ, ये आपका ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट की तरफ जाने लगता है। आप देखो ये यही वाली विंड यहाँ पर इसको इस तरीके से लेकर के जाती है। इसके परिणाम स्वरूप जो ऑस्ट्रेलिया का पूर्वी तट है वहाँ पर अच्छी खासी बरसात यहाँ पर होती है। अच्छी खासी बरसात यहाँ पर होती है और बरसात होने के साथ साथ आप देखो कि ये जो गर्म हवाएं हैं ऊपर उठनी शुरू हो जाती हैं इधर की साइड में। ऊपर उठेंगी तो वो ठंडी हो जाएंगी, ठंडी होने के बाद जो ट्रोपोस्फेयर है वहाँ पर चलती हैं आपकी उल्टी हवाएं पश्चिम से पूरब की तरफ, और पश्चिम से पूरब की तरफ हवाएं जो हैं वो इनको वापस आपका पेरू के समुद्री कोस्ट की तरफ यहाँ पर ले जाती हैं। अब ये हवाएं ठंडी हो चुकी हैं और पेरू के कोस्ट के ऊपर ठंडी हवाएं यहाँ पर चलेंगी। तो ऑस्ट्रेलिया के समुद्र से ऊपर गर्म हवाएं उठती हैं, ये आपकी देखो इस तरीके से ये उठी हैं हवाएं और फिर ये आपकी ट्रोपोस्फेयर में पेरू के कोस्ट की तरफ गई, फिर ये नीचे की तरफ आई और फिर ये ट्रेड विंड्स के इफेक्ट में या ईस्टर्लीज के इफेक्ट में इस तरीके से चली गई। तो ये पूरा जो सर्कुलेशन यहाँ पर बना ये वॉकर सर्कुलेशन कहा जाता है। इसकी खोज सर गिलबर्ट वॉकर ने की थी। अगर आपको इसके बारे में और डिटेल में जानना है तो अपनी ज्योग्राफी सेक्शन को जरा उठा करके देखो, उसमें काफ़ी डिटेल में वॉकर सर्कुलेशन को पढ़ाया जाता है। अल नीनो की जो परिस्थितियां हैं उसमें पछुआ हवाएं कमज़ोर पड़ जाती हैं। अब ये तो आमतौर पर ये कंडीशन होती है, ये तो कॉमन है, ये तो हर समय रहता ही रहता है। लेकिन जब अल नीनो यहाँ पर आएगा तो ये जो पछुआ हवाएं यहाँ पर आ रही हैं ये कमज़ोर पड़ जाते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो पानी यहाँ पर आपका ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट पर बह करके गया था पूर्वी कोस्ट पर, वो यहाँ पर नहीं जा पाता क्योंकि हवाएं इतनी ज़्यादा तेज नहीं हैं और ये पानी जो है वो पेरू के तट पर एकत्र हो जाता है। जल का स्तर 90 सेंटीमीटर तक ऊंचा हो जाता है। पहले कौन सा तल ऊंचा था? ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट का, लेकिन अब जो है वो पेरू के कोस्ट का तल जो है वो ऊंचा यहाँ पर हो जाता है और ऊंचा होने के कारण इसका वाष्पीकरण होता है, बरसात वाले बादल जो है वो निर्मित होते हैं। पेरू पे तो भारी बारिश होगी लेकिन मानसून ऑस्ट्रेलिया, भारत इन सब में सूखा यहाँ पर हो जाएगा। तो अल नीनो की कंडीशन आप समझ चुके हो कि कैसे इंपैक्ट यहाँ पर पड़ता है और किस तरीके से चीज़ें यहाँ पर चलती हैं। ऑलराइट, तो ये काफ़ी कॉमन चीज़ें हो गई और ज़्यादा डिटेल में इसको समझाने की अभी ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पैसेज उभर के आता है कि अल नीनो और वॉकर सर्कुलेशन का रिलेशन किस तरीके से आता है। इसके अलावा लानीना यहाँ पर आ जाता है जो कि इसके बिल्कुल विपरीत यहाँ पर होता है और सेम चीज़ें हैं यहाँ पर। और जो लानीना की कंडीशन अगर यहाँ पर आई तो आप समझो कि मछुआरे जो हैं वो पेरू के कोस्ट पर काफ़ी ज़्यादा खुश यहाँ पर हो जाते हैं क्योंकि ठंडा पानी जो नीचे का है वो ऊपर की तरफ आना शुरू हो जाता है, क्योंकि ट्रेड विंड्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं, जिससे पानी जो है वो पेरू के कोस्ट से ऑस्ट्रेलिया की तरफ मूव करने लगता है। जब पानी यहाँ पर पेरू के कोस्ट से ऑस्ट्रेलिया की तरफ मूव करेगा तो नीचे से पानी जो है वो ऊपर की तरफ आना शुरू होगा और ऊपर की तरफ पानी आएगा तो नीचे जो धरती के अंदर वो, वो आपकी पानी के अंदर मछलियाँ हैं या फिर और मेटल्स वगैरह हैं, भारी मात्रा में हीरे वगैरह हैं, वो सब चीज़ें जो हैं वो उभर करके ऊपर आने लगती हैं। मछुआरों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर होता है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार कोविड काल के दौरान मौसम काफ़ी अच्छा रहा क्योंकि ये ला नीनो वहाँ पर चलता था। याद रखना इस चीज़ को, कोविड नाइन्टीन के दौरान ला नीनो लाइक कंडीशन जो है वो यहाँ पर होती थी। ओके, अल नीनो के दौरान भारत में मानसून कमज़ोर हो जाता है, ये बात तो कॉमन है, ये सब तो आपको पता है। ऐसा अनुमान है कि पिछले 130 वर्षों में भारत में सूखे की मार का 60% जो है वो अल नीनो की जुगलबंदी के कारण ही यहाँ पर हुआ है। इन सालों में वर्षा 10% तक कम रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सूखा लाइक कंडीशंस हो जाती हैं। अल नीनो के नकारात्मक प्रभाव को हिंद महासागर के द्विध्रुवीय प्रणाली द्वारा नकारा जाता है। ये आपका जो है वो एक दूसरा फिनोमिना आ गया, जैसा कि सेम फिनोमिना आपका पैसिफिक में होता है, ऐसा ही सेम फिनोमिना जो है वो इंडियन ओशन के अंदर में भी आपको देखने के लिए मिलता है और इसको द्विध्रुवीय प्रणाली के रूप में यहाँ पर जाना जाता है। थे सेम चीज़ें हैं लाइक पश्चिमी और पूर्वी हिंद महासागर की कोस्ट पर तापमान में सकारात्मक अंतर होता है। भारत जैसे कृषि प्रधान देश के लिए बेहतर जीडीपी अगर भविष्य चाहिए तो वो डिपेंड करता है कि पेरू के समुद्री तट पर किस तरीके की कंडीशन है। अगर कंडीशंस अच्छी हैं तो आपको पता चलेगा वहाँ पर अच्छी हैं तो यहाँ पर बुरी होंगी और वहाँ पर बुरी हैं तो यहाँ पर अच्छी होंगी। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखो और बाकी थोड़ा सा उसको आप ज्योग्राफी से देखोगे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ओके, इसके अलावा अगर हम देखें तो आगे एक आर्टिकल दिया गया था हार्मोन असंतुलन के बारे में। अभी इसमें हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकते, पूछा भी नहीं जाएगा, पीसीएस में पूछ लेते हैं लेकिन यूपीएससी में इस चीज़ को नहीं पूछते। हार्मोन असंतुलन, उसके कारण और निवारण यहाँ पर जो है वो दिए गए हैं। हार्मोन आपको पता है, जिसको ग्रंथि भी कहते हैं, ग्रंथि रस भी कहते हैं, ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर में बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में बहुत सारी जो जैव रासायनिक क्रियाएं यहाँ पर चलती हैं उनको नियमित करते हैं, उनको नियंत्रित करने का काम करते हैं। विभिन्न ग्रंथियों द्वारा संश्लेषित और उत्पादित ये होते हैं, रक्त प्रवाह में स्रावित होते हैं, ऊतकों अंगों तक प्रभावित करके बहुत सारी जो जैविक क्रियाएं हैं लाइक वृद्धि, विकास, यौन विकास, प्रजनन और प्यास, भूख और ये सब चीज़ें जो हैं वो इन सबको देखते हैं। शरीर का तापमान नियंत्रित करते हैं, मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य को भी देखते हैं। इनको अंतःस्रावी ग्रंथियों के रूप में जाना जाता है, जिन ग्रंथियों से जो है वो ये निकल करके आते हैं हार्मोन्स। हार्मोन्स शरीर के कार्य करने में बहुत अवधि जो है वो इनकी कम होती है, लेकिन अधिक समय तक इनको संचित नहीं रखा जा सकता। इसीलिए जब काम समाप्त हो जाता है, ये ऊपर के जब काम समाप्त हो जाते हैं तो ये नष्ट हो जाते हैं और उत्सर्जन के द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिए जाते हैं। हार्मोन्स अनिवार्य रूप से शरीर के संदेश वाहक के रूप में भी वर्क करते हैं और अलग-अलग जो कोशिकाएं हैं उनके बीच में संचार प्रणाली के रूप में भी यहाँ पर वर्क करते हैं, यानी कि इंफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन सिस्टम के रूप में भी वर्क करते हैं। पादप में भी हार्मोन पाए जाते हैं, पौधों में भी अलग-अलग तरीके के जो हार्मोन पाए जाते हैं उनको पादप हार्मोन कहते हैं। और ये भी कई सारे रासायनिक यौगिक होते हैं, जैसे इंडोल है जिसको ऑक्सीजन कहते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आपको जिब, आ, आ, आपको मिल जाएगा जिब्रेलिन्स, ओके, ऐसे ही आपको साइटोकाइनिन्स हो जाएगा, एस एब्सिसिक एसिड हो जाएगा, एथिलीन यहाँ पर हो जाएगा। ये हार्मोन पौधे की वृद्धि में यहाँ पर सहायक होते हैं और व्यक्तिगत रूप में कार्य करते हैं। कई सारे जो हैं वो साथ में मिलकर के भी कार्य करते हैं, पूरक भी हो सकते हैं, विरोधी भी हो सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें निकल करके आती हैं। पौधे का विकास, वृद्धि, कोशिका विभाजन, एपिकल डोमिनेंस, बीजों का अंकुरण कब होगा, कैसे होगा, फल कैसे होंगे, ये सब जो हैं वो पादप हार्मोन के द्वारा यहाँ पर देखा जाता है। उदाहरण के लिए अनानास में बीज रहित फल पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट के निर्माण को उत्प्रेरित करना और पौधों में होने वाली विभिन्न जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करने में सहायक करते हैं पादप हार्मोन। ये तो पादप हार्मोन हो गए, ऐसे ही आपके जंतु और मनुष्य हार्मोन भी होते हैं और ये जो हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। मानव शरीर में मुख्यतः दो तरीके के हार्मोन होते हैं, एक होते हैं आपके पेप्टाइड और एक होते हैं आपके स्टेरॉइड। तो दो तरीके के हार्मोन आपको यहाँ पर मिल गए। बेसिक बायोलॉजी है इसलिए मैं इसको जस्ट पढ़ रहा हूँ। ओके, इसमें समझाने की कोई चीज़ें यहाँ पर नहीं है, बाकी बहुत डिटेल में चले गए तो फिर नीट वगैरह का एग्जाम देना पड़ेगा, UPSC का नहीं देना पड़ेगा। ओके, तो उसी हिसाब से यहाँ पर देखेंगे। पेप्टाइड हार्मोन्स जो हैं वो पानी में घुलनशील यहाँ पर होते हैं और काफ़ी सारे जो एमिनो एसिड हैं उनके संयोजन से बनते हैं। ये कोशिका झिल्ली को पार नहीं कर पाते और इस तरीके से आपको मिलेगा कि जो कोशिका है उनकी सतहों पर ही रह करके कार्य करते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि पेप्टाइड हार्मोन्स इस तरीके के होते हैं। आपसे अंतर पूछा जा सकता है पेप्टाइड हार्मोन और स्टेरॉइड हार्मोन्स के अंदर में। ओके, तो दोनों के अंदर में अगर अंतर पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि पेप्टाइड या प्रोटीन हार्मोन पानी में घुलनशील होते हैं, कोशिका की झिल्ली को पार नहीं कर पाते, इसलिए कोशिकाओं की सतह के ऊपर ही रह करके वर्क करते हैं। इसके अलावा दूसरे होते हैं स्टेरॉइड हार्मोन, ये ऐसे होते हैं जो कि रासायनिक यौगिकों के वर्ग से संबंधित होते हैं और इसमें आपको मिलेगा कि रक्त प्रवाह के माध्यम से जो लक्षित अंग हैं उन तक ये पहुंच जाते हैं। आप देखो यहाँ पर आपको मिलेगा कि कोशिका झिल्ली को पार करके कोशिका में प्रवेश कर जाते हैं। पेप्टाइड्स नहीं कर पाते, ये वाले जो स्टेरॉइड्स हैं ये यहाँ पर कर पाते हैं, सीधे डीएनए से सहयोग करते हैं। डीएनए आपकी कोशिका के अंदर पाया जाता है और अंदर पाया जाता है तो सिर्फ स्टेरॉइड हार्मोन ही इसके अंदर में जा पाएंगे और प्रोटीन संश्लेषण को प्रभावित करते हैं। स्टेरॉइड जो है वो वसा में घुलनशील होते हैं, याद रखना इस चीज़ को, जबकि जो है वो पेप्टाइड जो है वो पानी में घुलनशील यहाँ पर होते हैं। दोनों के बीच में अंतर बता रहा हूँ, इसको यहाँ पर याद रखना। और कुछ जो आपके स्टेरॉइड हार्मोन्स हैं उनके एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, लाइक टेस्टोस्टेरोन है, एस्ट्रोजन है या फिर प्रोस्टेजन है। ओके, तो ये चीज़ें याद रखना। अगर हार्मोन असंतुलन हुआ तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो जाती हैं, ये भी आपको इमेज जो है वो यहाँ पर ध्यान में रखनी है। ओके, तो ये चीज़ इसके कुछ प्रमुख कारण बन जाते हैं, लाइक यौवन, मासिक धर्म, गर्भावस्था है या फिर ये आपका रजोनिवृत्ति है, उम्र बढ़ने के दौरान हार्मोनल असंतुलन है, ये सब होते रहते हैं। ओके, ये तो आपके शरीर का हिस्सा यहाँ पर है। अंतःस्रावी ग्रंथियों के सुचारू रूप से कार्य न करने की वजह से भी कई सारे हार्मोनल रोग जो हैं वो यहाँ पर हो जाते हैं। इन में हार्मोनल के स्राव में वृद्धि हो सकती है या जितना ज़रूरी है उससे कम हार्मोन्स जो हैं वो निकल रहे हैं तो आपके मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य और विकास को गंभीर रूप से प्रभावित भी करते हैं। तो एक संपूर्ण स्वास्थ्य में हार्मोन काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा भी असंतुलन यहाँ पर हुआ तो आपका शरीर इस बात का संकेत देना शुरू कर देता है। आपके शरीर को थकान, चिड़चिड़ापन, शर्करा के स्तर में उतार चढ़ाव देखने के लिए मिलते हैं। इसके लिए कई सारे परीक्षण भी किए जाते हैं। चिकित्सक जैसे एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, थायराइड के लिए अलग अलग तरीके के परीक्षण करते हैं। अल्ट्रासाउंड, एक्सरे या आप देखोगे कि एमआरआई वगैरह के जरिए जो है वो ट्यूमर की पहचान करके इन सब चीज़ों को पता लगाया जा सकता है। चिकित्सक विशेष रूप से मासिक धर्म से संबंधित हार्मोन्स के स्तर को मापने के लिए जो यूरिन टेस्ट है वो भी यहाँ पर किया जाता है। तो इतना सब जानने की जरूरत नहीं, ये तो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं। ये जब आप ओरिजिनली आपको होता है या फिर आप कराते हो तब चीज़ें समझ में आती हैं, अदरवाइज़ नहीं। इसको ख़त्म करते हैं। इसके अलावा अवसर नाम का एक प्लेटफॉर्म जो है वो यहाँ पर डेवलप किया गया है। तो अवसर नाम का ये प्लेटफॉर्म है और ये डेवलप किया गया है। आपको जस्ट ये याद रखना है कि ये जो है वो एक तरीके से एक राइटिंग स्किल्स को उभारने के लिए है और ये इसका नाम है augmenting writing skills for articulating research. किस इंस्टीट्यूट के अंदर में वर्क करता है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंदर, department of science and technology के अंदर में वर्क करता है। तो ये प्रोग्राम यहाँ पर चलाया गया है, इसके बारे में आपको इतना पता होना चाहिए। इसके बारे में चार पेज दिए गए थे, मुझे नहीं लगता चार पेज आपके किसी काम के हैं तो मैंने उनको इग्नोर कर दिया और सिर्फ यही स्लाइड इसके अंदर में डाली है। इस तरीके से आपकी मैंने पूरी मैगजीन ख़त्म कर दी। मैगजीन में ज़्यादा चीज़ें खास नहीं थी, लेकिन जो थी वो आपके सिलेबस का पार्ट यहाँ पर बनती हैं, जैसे मौसम है या फिर आपका वेदर सिस्टम है, क्लाइमेट है, ये सब चीज़ें आपके सिलेबस का पार्ट बनती हैं, इसलिए मैंने पढ़ाई हैं। ओके, बाकी कॉमन है, आपको पता थी। ओके, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस पर्टिकुलर आर्टिकल को और मैगजीन को, पूरी मैगजीन यहाँ पर हो चुकी है। इसमें एक दो आर्टिकल जो इधर उधर के और दिए गए थे उनको इग्नोर मारा गया है और पूरी जो पचास चालीस स्लाइड यहाँ पर बनी उनको कवर कर दिया गया। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। Thanks for watching, take care.